तो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे APSFL के बारे में यह एक broadband है fibernet company है तो पहले हम इसके बारे में समझ जाते हैं यह है कि इसका फुल फॉर्म क्या है तो APSFL यह है आंदरप्रदेश state fibernet limited और यह आंदरप्रदेश government owned company है broadband की company है fiber की company है यह आप कह सकते हैं internet service provider है तो इसकी website हम चेक कर लेते हैं इसके plans के बारे में मैं आपको बतायते हूं आगे इसके लिए हम click कर लेंगे plans पे तो यह सारे plans है तो इसको हम देख लेते हैं अभी तो पहला plan है home basic और इसका price है 3500 रुपए including 18% GST इसमें 18% GST include है already और add करने की जरूत नहीं है इसमें इसमें आपको 200 प्लस चैनल्स मिल जाएंगे और यहां पर है list of channels इस पर click करके हम check कर सकते हैं कौन से कौन से channels मिल जाएंगे तो आप pause करके यह देख सकते हैं कौन से कौन से channels मिलेंगे तो बहुत सारे channels है उसके बाद लिखाए up to 20 Mbps speed 20 Mbps तक की speed मिल जाएगी और 1500 GB data होगा FUP limit fair usage policy तो FUP limit अगर आप 1500 GB data एक मेने से पहले खतम कर लेते हैं तो after FUP 2 Mbps की speed हो जाएगी उसके बाद है plan home essential इसका price है 449 रुपे including 18% GST 18% GST already included है इसमें add करने की ज़रूत नहीं है इसमें आपको 240 plus channels मिल जाएगे इसमें भी list of channels है और 30 Mbps तक की speed मिल जाएगी इसमें और 300 GB data after FUP fair usage policy के बाद 2 Mbps की speed रह जाएगी उसके बाद है home premium plan इस यह है 599 रुपे का इसमें भी 18% GST include है add करने की ज़रूत नहीं है extra और 245 plus channels मिल जाएगे list of channels दे रखा है यहाँ पर 50 Mbps तक की speed मिल जाएगी और truly unlimited fair usage policy limit नहीं है तो इसमें unlimited data है अब जितना मज़ी यूज़ करें कोई limit नहीं है इसमें और नीचे है enterprise basic यह है 999 रुपे का excluding GST इसमें 18% GST include नहीं है आपको अलग से add करना पड़ेगा और यह institutions और offices के लिए है इसमें 100 Mbps तक की speed मिल जाएगी 400 GB data है और after FUP fair usage policy limit के बाद 1 Mbps की speed रह जाएगी next है enterprise standard और यह है 1499 रुपे का इसमें भी GST 18% GST include नहीं है अड़ करना पड़ेगा आपको अलग से 18% GST institutions और offices के लिए है 100 Mbps तक की speed मिल जाएगी 800 GB data मिलेगा आपको इसमें और after fair usage policy limit 1 Mbps की speed रह जाएगी उसके बाद है enterprise premium यह है 2499 रुपे का excluding GST इसमें भी 18% GST add आपको अलग से करना पड़ेगा यह भी institutions और offices के लिए है 100 Mbps तक की speed मिल जाएगी और 2000 GB data है इसमें और fair usage policy limit के बाद 1 Mbps की speed रह जाएगी तो यह था overall plan APSFL का जिसका पूरा नाम है आंतरप्रदेश State Fibernet Limited ओके फ्रेंड्स आज के वीडियो में इतना ही I hope आपको यह वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है तो like जरूर कर दें और साथी साथ फ्रेंड्स और family में share भी करें अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो subscribe करना ना भूलें और साथ में bell icon hit कर दें और latest notification of my videos इसके regarding कोई question है तो आप मुझे comment में पूछ सकते हैं मैं उनके answer कर दूँआ जल्दी मिलेगे नए वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई बाई